जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हिंदी साहित्य में। आज हम देखेंगे december 2023 की जो परीक्षा हुआ था Net jrf का हिंदी साहित्य का, उसमें हम आज 50 क्वेश्चन देखेंगे। इससे पहले 50 क्वेश्चन दो वीडियो में 25-25 क्वेश्चन भाग एक भाग दो में हो चुके हैं। आज 50 बाकी 50 देखेंगे। एक स्टूडेंट ने कहा भी था कि 50-50 सर कराइए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक और शेयर भी। क्वेश्चन को ज़रूर देख के जाइएगा, जो आपका जून 2024 में पेपर है, संभावित कितना है 18 जून। देखिए क्वेश्चन 101 है, यह नाटक इस अर्थ में समकालीन नाटक है कि यह किसी भी समय के अन्याय, अनाचार, भ्रष्टाचार, विवेक शून्यता और मनमानेपन पर रोशनी डालता है। इस प्रश्न में व्यंग के माध्यम से जो भी कहा गया उतना ही अधिक कहने की गुंजाइश भी है। अंधेर नगरी नाटक में संबंध यह किस आलोचक का है? परमानंद श्रीवास्तव, सत्यप्रकाश, रामविलास शर्मा या फिर रामचंद्र शुक्ला। इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर 2 सत्यप्रकाश मिश्र। अगला है रस सिद्धांत संबंधी ग्रंथ रस तरंगिणी के रचयिता कौन है? जगन्नाथ, विश्वनाथ, भानुदत्त या फिर जयदेव। तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर 3 भानुदत्त। अगला क्वेश्चन है, देखिए यह क्वेश्चन है और आपका A B C D E करके है, option A B D E, A D E, A B E, B C D. तो इसका देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर ऐसे में हम लोग देख लेते हैं, क्वेश्चन आप रोक के देख लीजिएगा अच्छे से। देखिए बी डी ऑप्शन नंबर 1 सही है, बी वाला सही है, यानी राजभाषा संसदीय समिति का गठन 1976 में हुआ था। डी है विविध प्रकार के राजकीय कार्यकलाप के माध्यम भाषा राजभाषा कहलाती है। ई है आपका भारत के राष्ट्रपति ने 7 जून 1955 के अनुच्छेद 344(1 के अनुसरण में राजभाषा आयोग के गठन का आदेश जारी किया था। ठीक, अगला 104 नंबर का क्वेश्चन आपको मिलाना है। देखिए यहाँ पे इधर आलोचक है, इधर ग्रंथ है, तो इसको मिलाते हैं। आलोचक इधर हैं, चार आलोचक, नंददुलारे वाजपेयी, श्याम सुंदर दास, महावीर प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर नगेंद्र। इधर रचनाएं दिया है सुकवि संकीर्तन, नया साहित्य नए प्रश्न, विचार और अनुभूति, विचार और अनुभूति, और इसके बाद साहित्यालोचन। देखिए नंददुलारे वाजपेयी का जो ग्रंथ है उसका नाम है नया साहित्य नए प्रश्न। इसके बाद श्याम सुंदर दास का है साहित्यालोचन, और महावीर प्रसाद द्विवेदी का जो है वह है आपका विचार और नहीं नहीं विचार और अनुभूति नहीं, महावीर प्रसाद द्विवेदी का जो है वह है आपका सुकवि संकीर्तन संकीर्तन, और डॉक्टर नगेंद्र का है विचार और अनुभूति। तो ये इस प्रकार से कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन नंबर 1। अगला है 105 सतपुड़ा के घने जंगल से है। भवानी प्रसाद मिश्र के कविता सतपुड़ा के घने जंगल किस जनजाति का उल्लेख है इसमें? सतपुड़ा के घने जंगल नहीं बल्कि सतपुड़ा के जंगल नाम से है, तो इसमें किसका है? गोंड जनजाति का। ऑप्शन भी देख लीजिए, गोंड, कोल, भील, मुंडा, इस प्रकार से दिया है। अगला क्वेश्चन है 106 संस्कृति और सौंदर्य में आए कथन आपको बताना है और इसमें से सही उत्तर चुनना है। तो हम इसमें से सही क्या हो जाएगा?
देखिए ऑप्शन नंबर दो सही होगा, ए, बी और डी। ए क्या है? अशोक के फूल केवल फूल की कहानी नहीं, भारतीय संस्कृति का एक अध्याय है। बी है, रविन्द्रनाथ ठाकुर ने भारत को महामानव सागर कहा है, यह भी बात सही है। और डी क्या है? प्रशांत ने रहस्यवाद शीर्षक निबंध में सौंदर्यानुभूति की परंपरा को पुनर्निर्मित करने का प्रयास किया है। इसके अलावा आप क्या कीजिए कि सभी ऑप्शन को इत्मीनान से रोक करके देख लीजिए। अगला क्वेश्चन 107 है, क्या भूलूँ क्या याद करूँ से संबंधित उपयुक्त कथन क्या है? सही उत्तर चुनना है। और 107 का जो आंसर है 107 का आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, ए बी ई। ए क्या है? बच्चन की आत्मकथा पर मानतेन के आत्मचित्रण का प्रभाव है। बी है, बच्चन जी ने अपनी आत्मकथा के एक हिस्से का शीर्षक जीवन की आपाधापी में प्रस्तावित किया था। ई है, बच्चन जी के जीवन और काव्य दोनों के विकास में रुबाइयात उमर खयाम और उसके अनुवाद का विशेष योगदान है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन 108 है, भारत दुर्दशा नाटक से संबंधित कौन से कथन उपयुक्त हैं? सही उत्तर का यहाँ पे चयन करना है। तो देखिए सही आंसर यहाँ पे केवल क्या हो जाएगा, ए और सी। ए है, इस नाटक में पाँचवें अंक का स्थान किताब खाना है, पाँचवें अंक का स्थान नाम जो है किताब खाना है। और सी है, अपरस सोलह छून रची भोजन प्रीति छुड़ा, यह संवाद सत्यानाश फौजदार ने कहा है। यह बातें सही है, बस दो ही इसमें ऑप्शन सही है, बाकी तीनों गलत है, लेकिन ऐसा ऑप्शन नहीं दिया है। तो इसका क्या किया गया था, एन टी ए ने एन टी ए ने इस क्वेश्चन को ड्रॉप कर लिया था, मतलब हटा दिया था। और हटाने का मतलब कि उसको हटा के आ, या तो सबको नंबर दे दे या तो उसको हटा दे, तो सबके लिए समान हो जाएगा। तो यह हटा लिया गया था क्योंकि ऑप्शन वैसा नहीं था। अगला है क्वेश्चन 109, उसने कहा था कहानी के आधार पर उपयुक्त कथन चुनना है, सही आंसर क्या है? 109 का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर तीन बी, सी और ई है। बी है वजीरा सिंह पलटन का विदूषक था, वह बाल्टी के गंदला पानी फेंकते हुए जर्मनी के बादशाह का तर्पण करने लगता है। सी है सूबेदारनी ने अपने पति और बेटे को बचाने की गुहार लगाई थी। और ई है लहना सिंह 77 यानी 77 राइफल्स में जमादार हो गया था। यही तीनों बातें सही हैं, बाकी गलत है। 110 है मुर्दैया में तुलसी राम जी के चाचा मुनेश्वर और नग्गर उत्तर प्रदेश में प्रचलित किस पंथ के गुरु थे? दरिया पंथ, दादू पंथ, शिवनारायण पंथ या फिर नाथ पंथ? तो इनको चाचा का नाम भी याद रखिएगा, मुनेश्वर और नग्गर। एक बार यहीं पूछा गया था, दूसरा नाम दे दिया गया था, क्यों दे पूछा था कि इनके चाचा हैं मुनेश्वर और गग्गर, नग्गर, जग्गर, लग्गर, कुछ भी दे देगा।
तो इसका सही जवाब है शिव नारायण पंत। अगला है क्वेश्चन 111, दो कथन दिए गए हैं, इसमें से फिर चुनना है कि कौन दोनों सत्य है, एक सत्य है या फिर दोनों असत्य है, क्या है। कथन एक है, गोदान के अनुसार बेलारी और सेमरी में पाँच मील का अंतर था, तो यह आपका सही बात है। और कथन दो है, वह ज्ञान जो मानवता को पीस डाले ज्ञान नहीं कोल्लू है, यह कथन गोदान उपन्यास के पात्र ओंकारनाथ का है, तो यह बात गलत है। तो पहला सत्य, दूसरा असत्य, तो ऐसा किसमें है? ऑप्शन नंबर तीन में। 112 है, प्रथम प्रकाशन वर्ष के अनुसार हिंदी साहित्य के इतिहासकारों के निम्नलिखित इतिहास ग्रंथों को पहले से बाद के क्रम में लगाना है। यहाँ पे सबका दिया है, जैसे राम कुमार वर्मा का दिया है हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, शिवदान सिंह चौहान का दिया है हिंदी साहित्य के अस्सी वर्ष, जॉर्ज ग्रियर्सन का दिया है the modern vernacular literature of Hindustan, D दिया है F E K a history of Hindi literature, E है गणपति चंद्रगुप्त हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास। तो इसको क्रम से लगाना है। क्रम से लगाने का मतलब कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, देखिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा। और चार में क्या है, पहले सी आएगा यानी कि जॉर्ज ग्रियर्सन का, इसके बाद आपका डी आएगा एफ ई के का, फिर ए आएगा राम कुमार वर्मा का, फिर बी शिवदान सिंह चौहान और लास्ट में ई डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त का। क्वेश्चन एक सौ बा एक सौ तेरह, निम्नलिखित संकलनों में राम कुमार वर्मा कृत काव्य संकलन है, तो इसमें से चुनना है कि कौन इनका है। तो देखिए इसमें से है आपका बी अंजलि 1930, अंज नहीं अंजलि 1930 है, डी चित्ररेखा, चित्रलेखा नहीं चित्ररेखा 1935 का है, ई एकलव्य उन्नीस सौ अट्ठावन का है। तो यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा बी डी ई। तो बी डी ई कहाँ पे दिया है, ऑप्शन नंबर तीन में। क्वेश्चन 114 है, पिता कहानी के पिता ने किन दो पुस्तकों में जिंदगी के 35 वर्ष काट दिए? ऑप्शन यहाँ पे है रामायण महाभारत, गीता विष्णु पुराण, श्रीमद् भागवत पुराण, श्रीमद् भागवत गीता या फिर रामायण गीता। कंफ्यूजन ऑप्शन है, बड़े बड़े लोगों का यह क्वेश्चन गलत हुआ था इजी। तो इसका सही जवाब क्या है, रामायण और गीता, मतलब पुस्तक में ऐसे ही दिया है। 115 नवजागरण एवं स्वाधीनता आंदोलन से संबंधित घटनाओं को पहले से बाद के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। प्रार्थना समाज की स्थापना, कलकत्ता, मद्रास और बम्बई विश्वविद्यालय की स्थापना, अंग्रेजी शिक्षा के पक्ष में मैकाले का प्रारूप, तिलक को देश निकालने की सजा, बंग भंग आंदोलन। तो कौन पहले हुआ कौन बाद में हुआ, इस क्रम में हमें लगाना है। सही आंसर इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर की बात की जाए तो तीसरा हो जाएगा, यानी कि पहले सबसे पहले आएगा, देखिए फिर से मिटा देना, तब पहले आएगा सी यानी एक नंबर पे अंग्रेजी शिक्षा के पक्ष में मैकाले का प्रारूप, फिर कलकत्ता, मद्रास, बम्बई विश्वविद्यालय की स्थापना, इसके बाद फिर आएगा प्रार्थना समाज की स्थापना तीन नंबर पे, फिर बंग भंग, फिर तिलक को देश निकालने की सजा।
तो यहाँ पे सही आंसर हो गया। क्वेश्चन एक सौ सोलह, शेखर एक जीवनी भाग एक में किन पश्चिमी विचारकों के नामों का उल्लेख है? ऑप्शन है Karl Marx, Rosa Luxemburg, Nietzsche, Trotsky, Descartes, यानी इन्हें डेकार्ट भी कहा जाता है। निश्चय ने कहा था कि ईश्वर की मृत्यु हो चुकी है, मतलब इनका कथन यह फेमस है। कहाँ गया? इनका कथन फेमस है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक A C D, Karl Marx, Nietzsche और त्रास्की। क्वेश्चन एक सौ सत्रह, एक टोकरी भर मिट्टी कहानी के अनुसार विधवा टोकरी भर मिट्टी का उपयोग किस लिए करना चाहती थी? पौधे लगाने के लिए, घर बनाने के लिए, चूल्हा बनाने के लिए, चौका बनाने के लिए। तीसरे चौथे में कंफ्यूजन हो सकता है सभी को। सही आंसर क्या है? तीसरा चूल्हा बनाने के लिए। क्वेश्चन एक सौ अट्ठारह है, जो धर्म, जो अपने धर्म से हीन पाप ही में गड़े रहते हैं वो वे माता पिता के हित की बात को नहीं सुनते, सबसे बैर करते हैं। ऐसे जो पापी जन हैं सो महाडेरावनी दक्षिण द्वार से जा नरकों में पड़ते हैं। यह यह गद्यखंड खड़ी बोली के किस आरंभिक गद्यकार का है? तो यह किसका है? यह ऑप्शन है ईसा लखा, सदा सुखलाल नियाज, सदल मिश्र और लल्लू लाल। तो यह किसका है? सदल मिश्र का। एक सौ उन्नीस, यह संसार का जाति धर्म के जो वस्तु हमारे आसपास है उन्हीं पर हमारी बुद्धि दौड़ती है। फारस अरब और इंग्लिश देश के कवि जब संसार की अनित्यता की बात करेंगे तो कब्रिस्तान का नक्शा खींचेंगे, क्योंकि उनके यहाँ शमशान होते ही नहीं है। यह कथन किस रचना का है? रचना से लिया गया है। मुर्दहिया, माटी की मूर्ति, शिव मूर्ति या संस्कृति के चार अध्याय। तो इसका सही जवाब क्या है? सही जवाब क्या है इसका? शिव मूर्ति। एक सौ बीस मिलाना है, स, मतलब इधर पत्र दिया है, इधर प्रकाशन स्थान दिया है। सदादर, सज्जन कीर्ति सुधाकर, सदाचार मार्तंड, आर्य दर्पण, ये सब पत्र हैं और इधर से प्रकाशन स्थल जयपुर, दिल्ली, शाहजहाँपुर, उदयपुर मिलाना है। देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर आपका होगा, देखिए ए का सदादर्श आपका जो होगा वह होगा आपका दिल्ली से। सज्जन कीर्ति सुधार कहाँ से होगा? उदयपुर से। इसके बाद सदाचार मार्तंड जयपुर से। आर्य दर्पण आपका कहाँ से हो जाएगा? शाहजहाँपुर से। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? A two A two B four C one D three. तो यह कहाँ पे है? ऑप्शन नंबर तीन में। क्वेश्चन एक सौ इक्कीस है, आधे अधूरे नाटक के संबंध में सत्य कथन क्या है? सत्य कथन की बात करते हैं तो सीधे सत्य कथन ही देखते हैं।
तो यहाँ पे हो जाएगा ए, बी और डी। ए क्या है? यह नाटक मौजूदा जीवन की विडंबना के कुछ एक सघन बिंदुओं को रेखांकित करता है। बी है, श्री ओम शिवपुरी को यह समकालीन जिंदगी का पहला सार्थक हिंदी नाटक लगता है। डी है, आधे अधूरे आज के जीवन के एक गहन अनुभव खंड को मूर्त करता है। 122 है, आत्मचेतस का भाव तो संपूर्ण भारतीय नवजागरण में है। यही चेतना भारतीय अस्मिता, सांस्कृतिक अस्मिता ही की पहचान है। भारतेंदु ने इसी आत्मचेतस को समष्टि चेतस की ओर उन्मुख किया। यह कथन किस साहित्यकार का है, किस इतिहासकार का है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन देख लीजिए, रामचंद्र शुक्ल, रामस्वरूप चतुर्वेदी, रामचंद्र तिवारी। सही है कौन? डॉक्टर बच्चन सिंह। क्वेश्चन 123 है, जिंदगी नामा उपन्यास में किन कवितांशों और गीतों का उपयोग किया गया है? इसमें से चुनना है कि कौन जिंदगी नामा में आए हैं। तो इसका सही आंसर देख ही लेते हैं। ए है, सी है और ई है। यहाँ पे ए, सी और फिर ई है। ए, ए वाला, ए वाला देखिए, अव्वल अल्लाह वाला। सी है चीड़ी चोच भर ले गई, और फिर ई है न मैं अरबी न मैं लाहौरी। तो ए, सी और ई कहाँ पे है? ऑप्शन नंबर तीन में। आगे देखते हैं 124, घनानंद की काव्य पंक्ति काहू कल्पाए हैं सो कैसे कल्पाए में कौन सा अलंकार है? तो दो बार कल्पाए आ गया, तो कौन सा है यहाँ पे? यमक अलंकार। क्वेश्चन 125 है, एक कहानी यह भी के अनुसार सत्य कथन यहाँ पे हमें चुनना है। सत्य कथन चुनना है तो देखते हैं, इधर देखिए, बेलछी की घटना ने मनु जी को महाभोज उपन्यास के लिए प्रेरित किया, सही बात है। और दूसरा है आपका बंटी कड़ियों में ही लिखा गया और कड़ियों में ही धर्मयुग में छपता रहा, यह भी सही है। और फिर यहाँ पे अक्षर प्रकाशन से राजेंद्र यादव के संपादन में हंस का पहला अंक अगस्त 1986 में प्रकाशित हुआ, यह भी सही है। सी और डी गलत है। एक, एक इंच मुस्कान राजेंद्र यादव और मनु भंडारी दोनों ने मिलकर लिखा था, इसलिए यह गलत है और डी भी गलत है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए, बी और ई, ऑप्शन नंबर दो। 126 है, साधारणीकरण के संदर्भ में कथनों का सत्य कथन कौन सा है? सही उत्तर चुनना है और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी, डी और ई। बी सही है। बी क्या है? भट्ट नायक के अनुसार ए वाला गलत है। भट्ट नायक के अनुसार काव्य और नाटक में अभिधा व्यापार के उपरांत भावकत्व व्यापार के द्वारा विभाव, अनुभाव और संचारी भाव का साधारणीकरण हो जाता है। और सी भी गलत है, तो सही वाला केवल पढ़ते हैं। डी क्या है? आचार्य शुक्ल के अनुसार सहृदय का आश्रयत्व आश्रयत्व धर्म के साथ तादाद में होता है, परिणामतः आलम्बनत्व धर्म का सामान्यीकरण होता है और इन्हीं दोनों का नाम साधारणीकरण है। ई है डॉक्टर नागेंद्र के अनुसार साधारणीकरण न तो आश्रय यानी राम का होता है और न आलम्बन न सीता का होता है, अपितु वह कवि की अनुभूति का होता है।
अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त नाटक के चतुर्थ अंक में कुल कितने दृश्य हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, चौदह। क्वेश्चन नंबर मतलब चौदह ऑप्शन में वही है ना, चौदह, पंद्रह, तेरह, बारह, यह सब भी आपको थोड़ा सा डीप में देखना है। क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठाईस है, राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी काव्य धारा की भूमिका में आदिकाल के किस कवि को हिंदी का सबसे बड़ा कवि माना है? ऑप्शन है हेमचंद, स्वयंभू, सरहपा या फिर गोरखनाथ। तो इसका सही आंसर है स्वयंभू। क्वेश्चन एक सौ उनतीस है, अंजो दीदी नाटक का मंचन रंगभूमि द्वारा लक्ष्मी टॉकीज इलाहाबाद के हाल में 22 जनवरी 1956 को हुआ। आ, इसके प्रस्तुत यह मतलब भूमिका से है, आमुख जिसे कहा जाता है, जिसे प्रस्तावना भी कहा जाता है, तो सब एक ही चीज़ है। तो 22 जनवरी 1956 को हुआ। इस नाट्य प्रस्तुति के निर्देशक कौन थे? श्री राज जोशी, सत्येंद्र सरस, सतीश श्रीवास्तव या फिर कमलेश्वर। तो इसका सही जवाब क्या है? श्री राज जोशी हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं 130, ईदगाह कहानी के संबंध में उपयुक्त कथन आपको चुनना है, इसमें से सही उत्तर चुनना है। ठीक है, ईदगाह कहानी से तो इसका देखते हैं, सही आंसर केवल देखते हैं, बाकी जो है वह गलत होगा। सही है, महमूद ने, महमूद लिख दिया है, महमूद होगा। महमूद ने सिपाही खरीदा है, यह बात सही है। और ए वाला गलत है, सी गलत है, डी सही है, सम्मी अपनी खजरी हामिद से बदलना चाहता है। और ई है, बच्चे हामिद ने बूढ़े हामिद का पार्ट खेला, यह भी सही है। तो बी, डी और ई किसमें है? ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पे सही है। ठीक, हाँ ये गलत है और जो जो गलत है देख लीजिए, केवल सही वाले को देखिए, ऑप्शन पूरा आप एक बार देख लीजिएगा। क्वेश्चन एक सौ इकतीस है, कुबेरनाथ राय के निबंधों को विशेषताओं के संबंधित उपयुक्त कथन कौन सा है? आ, कौन सा है? तो इसका देखते हैं केवल सही आंसर। ठीक, तो देखिए ए क्या है, सही है, मतलब ए सी और डी सही है, तो ऑप्शन नंबर दो सही है। ए क्या है, कुबेरनाथ राय के निबंधों का मूल स्रोत लोक जीवन, लोक संस्कृति और लोक शब्दावली है। सी है आपका कुबेरनाथ राय के निबंधों में मिथकों के प्रति गहरा आकर्षण है। डी है कुबेरनाथ राय निबंध को एक बौद्धिक कर्म यानी कि इंटेलेक्चुअल एक्टिविटी मानते हैं, यह भी बात सही है। क्वेश्चन एक सौ बत्तीस, कुमार बाल प्रतिबोध इसमें से किस जैन कवि की रचना है? जैनाचार्य मेरुतंग, सोमप्रभ सूरी, हेमचंद, सारंगधर। तो कौन है इसमें? सोमप्रभ सूरी। क्वेश्चन 133 है, बहुत कम लोग यह जानते हैं आज आ, हम जो हैं वह किसकी बदौलत, किसने हमें जनसेवा की ओर लगाया, हमारी आँखें खोली, हमें सही रास्ता दिखलाया, किसने किससे हमने हमेशा प्रेरणा ली, अपना कर्तव्य किया और आगे बढ़े। बकरी नाटक का उक्त संवाद किस पात्र के द्वारा कहा गया है? ऑप्शन है सिपाही, दुर्जन, कर्मवीर या फिर युवक। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर दो है दुर्जन। क्वेश्चन एक सौ चौंतीस, एशिया के हरे भरे धर्म जैसे ही वे पश्चिमी विज्ञान की वास्तविकताओं के संपर्क में लाए जाते हैं, सूखी लकड़ियों का ढेर मात्र रह जाते हैं। यह कथन किसका है? लॉर्ड मैकाले, मुर्रो, मुनरो, हंटर या फिर विलियम जोन्स। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर तीन, तीन पे कौन है आपके? एक सौ चौंतीस का सही जवाब क्या है? हंटर। अगला क्वेश्चन 135 है, अमृतसर आ गया कहानी में आए प्रसंगों को पहले से बाद के क्रम में लगाइए। देख रहे हैं कितना कठिन पूछ रहे हैं। तो यहाँ पे पांच ऑप्शन है, पहले कौन आया बाद में कौन आया, इसे लगाना है। तो इसका सही आंसर हम देखते हैं। सही आंसर आपका दूसरा हो जाएगा, C E A D B. C पहले आएगा, का ले बाबू वाक्त, का ले बाबू ताकत आएगी, आम जैसा हो जाएगा। फिर ई आएगा, बंद करो जी दरवाज़ा, बिना पूछे चढ़े आते हैं, अपने बाप का घर समझ रखा है, मत घुसने दो जी, क्या करते हो, धकेल दो पीछे। फिर आएगा ए, तुम्हारे दिल में दर्द मर गया है, छोटी सी बच्ची उसके साथ थी, छोटी बच्ची भी उसके साथ थी, बेरहमो बेरहमो तुमने बहुत बुरा किया है। ठीक है, बेरहमो तुमने बुरा किया है, सी ई ए। फिर इसके बाद डी आएगा, खुदा के लिए दरवाज़ा खोलो, मेरे साथ में औरत जात है, गाड़ी निकल जाएगी। फिर बी है, बड़े जीवट वाले हो बाबू, दुबले पतले हो पर बड़े गुर्दे वाले हो, सबसे लास्ट में। 136 है, जिस तरह कहानी ज़िंदगी का एक अंश मात्र होती है, एक पक्ष एक पहलू, उसी तरह यह भी मेरी ज़िंदगी का एक टुकड़ा मात्र ही है। यह वाक्यांश निम्नलिखित में से किस रचना के बारे में स्वयं लेखिका ने लिखा है? तो यह इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? एक कहानी यह भी। अगला क्वेश्चन है एक सौ सैंतीस, शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास में सरस्वती में प्रकाशित निम्नलिखित कहानियों का वर्णन करते हुए इनमें से तीन कहानियों को मार्मिकता की दृष्टि से भाव प्रधान कहानियों के रूप में चुना है। कौन कौन? तो देखिए आंसर बता ही दें। इंदुमती है किशोरीलाल गोस्वामी का, फिर अपनी ही कहानी ग्यारह वर्ष का समय जो कि शुक्ल जी का है उसको चुना है, फिर दुलाई वाली बंग महिला की है उसको चुना है। तो ऑप्शन नंबर ए, सी और ई कहाँ पे है? ए, सी और ई ऑप्शन नंबर दो में। अगला जो है एक सौ अड़तीस का है, सुमेलित करना है, इधर कथन है इधर कहानी है, तो इसको छोटा करें या बड़ा करें मतलब कि दिखेगा। तो एक सौ अड़तीस, एक सौ अड़तीस का जो है देखिए पहले जो दिख रहा है उसको कर लेते हैं। पहला जो है ए का, कल तक जो खद्दर भी ना पहनते थे, बात बात पर कांग्रेस का मजाक उड़ाते थे, कांग्रेस के हाथों में थोड़ी शक्ति आते ही वे कांग्रेस के भक्त बन गए। यह किसका कथन है, किस कहानी का? राही का। और बी आपका है, ऐसे ही खाने पीने वालों की तकदीर लेकर पैदा हुआ तो मैं हुआ होता तो मेरे भाग में क्यों पड़ता, या, या किसका है, किस कहानी से? कोसी का घटवार से। और है किसी चीज़ को ना जाने यदि गलत है तो जानबूझकर भूला पाना, हमेशा जोक की तरह उससे चिपटे रहना, यह भी आपका, यह भी बात गलत है।
यह आपका कहाँ से है? यह परिंदे से है। और लोग अपने यहाँ अलौकिक बातें कब तक होने देगा? भवसागर की जल तरंगों पर स्थिर होना कब संभव है? यह कहाँ से है? कानों में कंगना से। तो मिला लीजिए, मतलब इसका सही आंसर क्या हो गया? इसका सही आंसर आपका तीसरा हो गया ना, तीसरा A four, B one, C two और डी थ्री। अगला है क्वेश्चन एक सौ उनतालीस, इधर पात्र हैं नाटकों के, इधर संवाद हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? मतलब इधर धातु सेन है, कुमारगुप्त, स्कंदगुप्त, पर्णदत्त, मतलब इधर है, इधर संवाद है, कौन किसका है, आइए मिलाते हैं। तो इसका सही आंसर आपका दूसरा हो जाएगा, ए का फोर, धातु सेन, एक मिनट बड़ा करते हैं, एक सौ उनतालीस, ए का फोर धातु सेन का यह है, यदि राक्षस कोई था तो विभीषण था और बंदरों में भी एक सुग्रीव हो गया। बी का क्या है? बी का थ्री है, यानी कि यहाँ पे कुमारगुप्त युद्ध तो करना ही पड़ता है अपनी सत्ता बनाए रखने के लिए, यह आवश्यक है। सी क्या है? सी का टू है। स्कंदगुप्त का है, हृदय की बातों को राजनीतिक भाषा में व्यक्त करना चक्र नहीं जानता। और डी का बचा वन, राष्ट्रनीति पर्णदत्त का है, राष्ट्रनीति दार्शनिकता और कल्पना का लोक नहीं है। क्वेश्चन 140 है, अनुकरण का आशय है ऐसे प्रभाव का उत्पादन जो किसी स्थिति, अनुभूति या फिर व्यक्ति के शुद्ध प्राकृतिक रूप से उत्पन्न होता है। Scott James, professor Gilbert Murray, Butcher या नगेंद्र। देखिए इसमें क्या है कि यह ऑप्शन ही गलत है, इसमें कोई ऑप्शन ही नहीं है। यह क्वेश्चन एनटीए के द्वारा ड्रॉप कर लिया गया था और इसका सही आंसर है योट्स, या किसका कथन है? योट्स का। इसमें दिया ही नहीं है तो इसको सबको नंबर दे देता है या फिर आ, सबसे नंबर काट लेता है, <laughs> मतलब कि या तो सबको दे देगा या फिर वह क्वेश्चन हटा देता है। अब आ गया आपका गद्यांश 141 से लेकर 150 तक है। पहले 141 से 145 तक पाँच क्वेश्चन पैराग्राफ के, फिर 146 से 150 तक, यानी पाँच पाँच सेट के दो पैराग्राफ देता है। तो पैराग्राफ को आप अच्छे से पढ़ लीजिए, हम धीरे धीरे घसका रहे हैं, ऊपर सरका रहे हैं, हम आंसर केवल बता देते हैं। 141 का क्वेश्चन क्या है और आंसर क्या है। उपर्युक्त अनुच्छेद के अनुसार भक्ति आंदोलन के नेता भाषा में अपनी कविताएं रचते थे, किस भाषा में? फारसी, अरबी, संस्कृत या फिर जनभाषा? सही आंसर है जनभाषा। 142 का फिर मतलब वही गद्यांश बार बार देता है, अब तो ऑफलाइन है तो फिर एक ही बार देगा, ऑनलाइन था इसलिए बार बार देता था। 142 का जो है क्वेश्चन है, उपयुक्त अनुच्छेद के अनुसार भक्ति आंदोलन किसकी सत्ता को सर्वश्रेष्ठ मानता था? ईश्वर की सत्ता, राजा की सत्ता, संतों की सत्ता या फिर मनुष्य की सत्ता? तो इसका सही जवाब क्या है? यह सही जवाब है ऑप्शन नंबर चार, मनुष्य की सत्ता को। फिर से आपका है तीसरा क्वेश्चन क्या है, उपयुक्त अनुच्छेद के अनुसार निम्नलिखित में से किस स्थान के आंदोलन में कवि तुकाराम की भूमिका महत्वपूर्ण थी? इसी गद्यांश से सीधा सीधा है, दिल्ली, मथुरा, पंजाब या फिर महाराष्ट्र। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? पंजाब।
अगला क्वेश्चन है एक सौ चौवालीस, उपयुक्त अनुच्छेद के अनुसार भक्ति आंदोलन के मूलभूत सिद्धांतों में शामिल नहीं है। क्या शामिल नहीं है? तो एक सौ चौवालीस का सही आंसर क्या हो जाएगा? जाति प्रथा का विरोध शामिल नहीं है। एक सौ पैंतालीस का है, उपयुक्त अनुच्छेद के अनुसार भक्ति आंदोलन का प्रारंभ कब हुआ था? तो इसका सही जवाब क्या है? शहरों में रहने वाले कामगारों, शिल्पियों, छोटे व्यापारियों के बीच। देखिए अब अगला आ गया एक सौ छियालीस से एक सौ पचास तक, अगला गद्यांश, अगला पैराग्राफ, इसको पढ़ लीजिए, हम धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। देखिए अगला एक सौ छियालीस है, उपयुक्त अनुच्छेद में एक दुस्वप्न का उल्लेख है, इस दुस्वप्न के अनुसार कौन सा ऑप्शन सही है? तो आंसर केवल देखते हैं, एक सौ छियालीस का आपका दूसरा है, हिंदी के बजाय अंग्रेजी का प्रयोग करने लगेंगे। एक सौ सैंतालीस है, उपयुक्त अनुच्छेद के अनुसार किन राज्यों में शिक्षा और संस्कृति आदि क्षेत्रों में राज्य की तुलना में समाज की क्रियाशीलता प्रमुख है? तो इसका सही जवाब है महाराष्ट्र, गुजरात और केरल। एक सौ अड़तालीस है, उपयुक्त अनुच्छेद में हिंदी के अतिरिक्त किस भाषा के समाज का उल्लेख है? मराठी, मणिपुरी, असमिया या फिर तमिल? तो इसका सही जवाब है मराठी। अगला है, उपयुक्त अनुच्छेद के अनुसार हिंदी में किस विषय का मौलिक कार्य नहीं हुआ है? एक सौ उनचास का संगीत शास्त्र, अर्थशास्त्र, नाट्यशास्त्र या फिर काव्यशास्त्र? तो नाट्यशास्त्र यहाँ पे तीसरा सही है। आखिरी क्वेश्चन, उपयुक्त अनुच्छेद में हिंदी और हिंदी समाज के बारे में कौन सा कथन नहीं कहा गया है? तो जो इसका सही आंसर है वह दूसरा है, हिंदी क्षेत्रों में फुहार सतही के प्रति विकर्षण था, विकर्षण था नहीं, विकर्षण नहीं था, यह बात गलत है। तो यहाँ पे पूरे के पूरे क्वेश्चन आपके समाप्त हुए हैं। कैसा लगा ज़रूर बताइए, अपने सवाल जवाब शिकायत जो भी है कमेंट माध्यम से पूछिए। टेलीग्राम में का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस पर क्लिक करके टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, जहाँ पे आपको महत्वपूर्ण pdf और मिल सकता है, मिलता है और आप अपने सवाल जवाब भी वहाँ पे पूछ सकते हैं। ठीक है, आ, जो भी आपके डाउट हैं, जो भी आपके सुझाव हैं, कैसा लगा क्लास या इस या इसको ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। जी सर अच्छा लगा, ख़राब लगा, ठीक नहीं लगा। pyq youth competition से हम लोग कर रहे थे। इससे पहले के वीडियो आप ज़रूर देखें, भाग एक भाग दो 2023 और फिर इसके पहले 2019, 20, 21, 22 के भी पच्चीस पच्चीस क्वेश्चनों में, बीस बीस क्वेश्चनों के पार्ट में हमने कराया है, तो उसको भी कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक और शेयर भी करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब हम लोग 2018 से नीचे जाएंगे, 2018, 17, 16, 15, जहाँ तक कर सकते हैं तहाँ तक करेंगे। और यकीन मान के चलिए आप कर लेते हैं तो 100 में से 30 से 40 क्वेश्चन को आप आसानी से कर लेंगे, केवल pyq solve करने से। चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, लाइक शेयर भी। नमस्कार।